बड़ी खबर इस वक्त की आपको बता दें, जहां राम मंदिर निर्माण से जुड़ी हुई बड़ी खबर है। पांच अगस्त को राम मंदिर का भूमि पूजन होगा और इस भूमि पूजन में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी भी शामिल होंगे। तो भूमि पूजन के लिए कहा जा रहा है कि अयोध्या जाएंगे प्रधानमंत्री मोदी, राम मंदिर के लिए भूमि पूजन होगा पांच अगस्त को। दरअसल दो तारीखें यहां पर दी गई थी पीएमओ को और उनमें से दो तारीखों में से सहमति को लेकर कहा गया था, जिसमें से तीन और पांच अगस्त दोनों को ही लेकर यहां पर संशय था, लेकिन अब पांच अगस्त को यह पूरी तरीके से कंफर्म हो चुका है कि पांच अगस्त को राम राम मंदिर के लिए भूमि पूजन होगा और प्रधानमंत्री मोदी उसमें मौजूद रहेंगे, सीएम योगी भी उसमें मौजूद रहेंगे। तो बीजेपी के कोर मुद्दे में आपको बता दें कि राम मंदिर का मुद्दा रहा है और आर्टिकल तीन सौ सत्तर पिछले साल पांच अगस्त को ही आपको बताया था कि आर्टिकल तीन सौ सत्तर हटाया गया था। जम्मू कश्मीर से तीन सौ सत्तर आर्टिकल को हटाने के बाद कई विरोध भी सरकार को यहां पर झेलने पड़े थे, लेकिन अब राम मंदिर के निर्माण को लेकर जो तैयारियां जोरों पर थी, बस इंतजार था तो उसके भूमि पूजन का। तो साधु संतों में उत्साह है, राम भक्तों में उत्साह है और यही उत्साह अब और ज्यादा चढ़ता हुआ, क्योंकि भूमि पूजन की जो तारीख है, जो दिन है, वो यहां पर निर्धारित कर लिया गया है। पांच अगस्त को भूमि पूजन होगा जिसमें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी शामिल होंगे। दरअसल आपको बता दें कि काफी डिमांड थी कि अगर जब भूमि पूजन होता है तो उसमें प्रधानमंत्री मोदी शामिल हो। हालांकि इसको लेकर कहा जाता है कि जिस तरह से कोरोना महामारी का संकट है तो शायद उसमें प्रधानमंत्री मोदी शामिल ना हो, लेकिन अब पूरी तरीके से साफ हो चुका है क्योंकि पीएमओ की तरफ से पीएमओ को जो यहाँ पर तारीखें दी गई थी, जिस तरह से न्योता भेजा गया था, उनमें से उस तारीख का चयन किया गया। पांच अगस्त को अब भूमि पूजन होगा। तो कल ट्रस्ट की एक बैठक हुई थी और उस ट्रस्ट की बैठक में ये पूरी तरीके से तय माना जा रहा था कि जहां राम मंदिर के स्वरूप को लेकर, उसको मैप, उसके मैप को लेकर और तमाम मुद्दों को लेकर बातचीत होगी, तो उनमें से सबसे अहम मुद्दा ये होगा कि आखिरकार आधारशिला कब रखी जाए और प्रधानमंत्री मोदी उसमें शामिल होंगे या नहीं। और महंत परमहंस दास हमारे साथ जुड़ गए हैं। महंत जी, आखिरकार जिस तारीख का इंतजार था, पहली तारीख की आखिरकार मंदिर निर्माण को लेकर जो तारीख सुप्रीम कोर्ट से मिलनी है वो कब मिलेगी, वो मिल गई। अब आधारशिला को लेकर जो तारीख मिलनी थी उसका भी इंतजार खत्म। पांच अगस्त को राम मंदिर के लिए भूमि पूजन होगा और प्रधानमंत्री उसमें शरीक होंगे। महंत जी, आवाज मिल पा रही है आपको?
जी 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 थोड़ा सा वो
उत्साहित हैं पांच अगस्त को लेकर आप लोग?
बिल्कुल माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के आगमन के लिए सभी धर्माचार्यों की लंबे काल से प्रतीक्षा रही है, क्योंकि राम मंदिर की लड़ाई को भारतीय जनता पार्टी लंबे काल से लड़ा है और
जी, तो चलिए कुछ तकनीकी दिक...
पार्टी एक एक ऐसी पार्टी है कि जहां एक साधारण कार्यकर्ता से कि प्रधान हम सब लोग इसीलिए चाहते रहे कि मोदी जी के हाथ से ही शिलान्यास हो, तो ये बहुत खुशी की बात है। और इसके लिए हम लोगों ने कई बार लेटर लिखा, पत्र लिखा, कई बार जो है सारे साधु संत, इतना पूरे देशवासियों की इच्छा थी कि मोदी जी
जी
को ये जो जो तारीख टाइट की गई है, इससे हम लोग बेहद उत्साहित हैं और निश्चित रूप से आने से अयोध्या के स्वरूप में बदलाव आएगा।
जी महंत जी, क्या जो स्वरूप है मंदिर का उसको लेकर भी कल जो ट्रस्ट की बैठक हुई थी उसमें चर्चा हो पाई है, कैसा ये स्वरूप होगा?
जैसे पहले तीन गुम्बज की बात थी तो ये ट्रस्ट ने डिसाइड कर दिया कि पांच गुम्बज रहेंगे और उसके लिए जो है तो सत्तर एकड़ की भूमि को देखते हुए अगल बगल उसको बढ़ाया जा रहा है। तो ये इसकी भव्यता के लिए जो है तो जितनी संभव प्रयास किया जा रहा है, तो ये निश्चित माना जा रहा है कि बनने वाला जो राम मंदिर है ये भव्यतम होगा और विश्व सुंदर होगा और अद्वितीय होगा।
हम्म
और इसको लेकर के ट्रस्ट जो काम कर रहा है उस पर सभी लोग जो है कल की बैठक से सब लोगों को संतोष प्राप्त हुआ है।
जी महंत जी, क्योंकि इस तारीख के लिए काफी इंतजार किया, क्योंकि कहा जा रहा था कि शायद शयन एकादशी के समय में इस तारीख को निर्धारित किया जाए, लेकिन अब जाकर ये तारीख मिल पाई है। अब कोरोना के बीच में क्या आपको लगता है कि ये एक सही समय है यहाँ पर कि भूमि पूजन यहाँ पर कर दिया जाए? और जिस तरह से राम भक्त भी उत्साहित थे, उत्साह के साथ साथ ही किस तरह की तैयारियां भी वहां पर है?
देखिए, निश्चित रूप से ये जो वैश्विक महामारी है कोविड नाइन्टीन एक चुनौती है, तो उसके लिए हम लोग सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करेंगे और प्रयास करेंगे कि वहाँ भीड़ इकट्ठी न हो।
हम्म हम्म हम्म
और मोदी जी का जो है जो लोग हैं वो टीवी के माध्यम से घर बैठे ही जो है ये सब देखेंगे, तो इसलिए और कोविड नाइन्टीन को देखते हुए सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करते हुए शिलान्यास किया जाएगा और इसमें हम लोग पूरे इसकी सावधानी के लिए प्रयास करेंगे।
आ, कोई अभी यहाँ पर तय किया गया है कि कितने लोग उसमें आ पाएंगे? तमाम और अगर राज्यों से भी साधु संतों की बात करें, महंतों की बात करें, क्या वो भी इसमें शरीक होंगे?
नहीं नहीं, ऐसा है कि इसमें कोई शरीक नहीं होगा, इसमें गिने चुने लोग रहेंगे और इसके लिए पहले से ही गाइडलाइन जारी की जाएगी और जो जहां है घर बैठे ही कार्यक्रम देखेंगे और भीड़ के लिए बिल्कुल हम लोग प्रयास करेंगे कि कतई भीड़ न हो वहाँ।
जी चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद आपका महंत परमहंस दास जी। और मुख्य पुजारी हमारे साथ राम जन्मभूमि के आचार्य सत्येंद्र दास जी जुड़ गए हैं, उनका रुख कर रुख कर लेते हैं। आचार्य जी, बहुत बहुत शुभकामनाएं। जो एक तारीख का इंतजार था, आखिरकार वो तारीख सामने आई पांच अगस्त को, जब प्रधानमंत्री मोदी आएंगे और राम मंदिर को लेकर भूमि पूजन होगा, आधारशिला रखी जाएगी। किस तरह से तैयारियां पांच अगस्त के लिए?
देखिए, तैयारियां बहुत पहले से पूरी हो चुकी हैं। अब केवल प्रधानमंत्री जी के आने का ही विलंब है। जिस दिन वो यहाँ आ जाते हैं उसी दिन यहाँ का भूमि पूजन, शिलान्यास सब हो जाएगा और सब पूरी तैयारियां हैं। जहाँ जहाँ तक कि कोरोना की बात है उसके दृष्टि में रखते हुए और जैसा कि व्यवस्था यहाँ की होगी कि किसी प्रकार का कोई भी परेशानी हमारे प्रधानमंत्री जी को न हो और वो आएंगे।
हम्म
यह जो अयोध्या वासियों की मांग रही, भक्तों की मांग रही कि यह जो शुभ काम है भव्य मंदिर बनने का, उसका शिला पूजन और भूमि पूजन प्रधानमंत्री जी के द्वारा हो, वह पांच तारीख को पूर्ण हो जाएगा और यह बहुत ही शुभ है और बहुत ही अच्छा है और राम भक्तों की जो कामना रही, भावना रही, उसकी पूर्ति है।
हम्म जी हम्म जी जी
तो इसलिए सारी परिस्थितियों को, परिस्थिति को देखते हुए यहाँ ट्रस्टियों ने पूरी व्यवस्था बनाई है।
हम्म
किसी प्रकार का कोई भी किसी को परेशानी नहीं होगी और बड़े ही शांतिपूर्वक कार्य संपन्न होगा।
आचार्य जी, क्योंकि शुरुआत से ही कहा जा रहा है कि राम मंदिर के लिए जब भूमि पूजन होगा वो बहुत ही भव्य बनाया जाएगा, बहुत ही भव्य कार्यक्रम होगा, लेकिन इस वैश्विक महामारी के बीच में क्या ये कार्यक्रम बेहद सादगी से होगा या फिर भव्य बनाया जाएगा, लेकिन तमाम जो सोशल डिस्टेंस है, जो नियम है, उनको ध्यान में रखकर?
मंदिर भव्य बनेगा वो तो निश्चित है, लेकिन इनके महामारी के कारण से, कोरोना के कारण से जो भव्य स्वरूप बनाया जाता था शिला पूजन और भूमि पूजन का, वह बहुत संक्षेप में होगा, क्योंकि इससे बचाव बहुत जरूरी है और किसी प्रकार की कोई भी परेशानी किसी व्यक्ति को न हो सके, विशेषकर कोई भी दबाव प्रधानमंत्री जी के ऊपर न पड़े।
हम्म जी हम्म हम्म
ऐसी स्थिति में यह जो भव्य दिव्य की व्यवस्था रही वह संक्षेप में होगा और बड़े ही शांतिपूर्वक होगा। उतने ही लोग उनके साथ जाएंगे जितना कि आवश्यक है।
जी, आपकी तरफ से यहाँ पर लगातार ये प्रयत्न किया जाता रहा कि अगर भूमि पूजन हो तो प्रधानमंत्री मोदी उसमें शामिल हो, तो जो आपने मांगा था, जो आपने चाहा था, वो यहाँ पर अब पूरा हो रहा है।
पूरा हो, एक बार नहीं कई बार मांग किया गया था कि प्रधानमंत्री जी हमें उनके करकमलों द्वारा यह भूमि पूजन हो जाए, उसकी पूर्ति हो गई है और वह भूमि पूजन करेंगे और उसके बाद रामलला का दर्शन भी करेंगे।
हम्म हम्म हम्म
रामलला का दर्शन में भी अधिक लोग नहीं जाएंगे। तो इस तरह से जो सम्मान की बात है प्रधानमंत्री जी के, जितना उचित होगा, जितना दूरी बनाना उचित होगा, वो उसको ही बना करके ही रामलला का दर्शन कराया जाएगा।
जी, लेकिन आचार्य जी, कई तरह के कार्यक्रम होते हैं मंदिर में और अभी जिस तरह से उत्साह हम साधु संतों में देख रहे हैं, राम भक्तों में देख रहे हैं, इस दिन को लेकर काफी यहाँ पर कोशिश की गई थी कि इस मौके पर साक्षात वो चीजें देख पाएं, उन चीजों को महसूस कर पाएं। तो लाइव स्ट्रीमिंग की भी बात हो रही थी कि अगर कार्यक्रम में लोग नहीं पहुंच रहे हैं, सोशल डिस्टेंस को क्योंकि फॉलो करना है, तो क्या ऐसी भी कोई व्यवस्था वहां पर की जाएगी उस दिन के लिए?
जी हाँ, बिल्कुल किया जाएगा, क्योंकि ये प्रधानमंत्री कार्यक्रम से कोई वंचित न रह जाए, इससे लाइफ लाइन किया जाएगा, जिससे कि लोगों को वहाँ बैठे घर बैठे ही दर्शन हो जाए और जो कार्यक्रम होता है वह उनको वहाँ घर बैठे ही पता चल जाए, मालूम हो जाए, इसलिए उसकी भी व्यवस्था की जा रही है।
हम्म और आचार्य जी, क्योंकि अभी से ही हम देख रहे हैं कि हालांकि ये नित्य दिन प्रतिदिन यहाँ पर देखा जाता है कि सैनिटाइजेशन की जो प्रक्रिया है कोविड नाइन्टीन को लेकर चलती है, लेकिन पाँच अगस्त को क्योंकि ये बेहद ही खास कार्यक्रम है, सी एम भी मौजूद रहेंगे, पी एम भी मौजूद रहेंगे, तो ऐसे में उससे कुछ दिन पहले और यहाँ पर ताकि कोई खतरा किसी तरह का ना रहे, कोई चूक यहाँ पर ना हो।
नहीं जी, कुछ ना होने पाएगा, कोई खतरा नहीं होगा और न तो कोरोना से कोई समस्या पैदा हो पाएगी और न ही कोई बाहरी हो पाएगा। ये एकदम शांति से और बड़े ही माने सुरक्षा की दृष्टि से किया जाएगा, किसी प्रकार का कोई वहाँ पर परेशानी नहीं होगी। और साथ साथ जो लोग हैं राम भक्त जो जानना चाहते हैं और कार्यक्रम को देखना चाहते हैं, उनकी भी व्यवस्था होगी।
हम्म क्योंकि आचार्य जी यहाँ पर हर किसी की इच्छा है, खासकर साधु संतों की, महंतों की, कि वो इस मौके पर मौजूद रहे और इसके प्रत्यक्षदर्शी बने। तो क्या साधु संतों को लेकर भी ऐसी कोई सीमा की ज्यादा से ज्यादा उपलब्धि उन लोगों की ना हो?
जान चाहते बहुत लोग हैं, अयोध्या वासी जितने भी यहाँ संत महंत हैं सभी चाहते हैं कि हम उनके यह भूमि पूजन में सम्मिलित हों, लेकिन कोरोना के कारण से मजबूरी है और उनको दूरी बना करके ही रखना पड़ेगा।
हम्म बिल्कुल
ऐसी स्थिति में यह कार्यक्रम जो होगा बहुत ही शांतिपूर्वक और कोरोना के देखते हुए दूरी बना करके ही कार्य संपन्न किया जाएगा।
बिल्कुल। और बेहद ही खास दिन पांच अगस्त का होने वाला है राम मंदिर के निर्माण को लेकर, क्योंकि आधारशिला उस दिन रखी जाएगी, भूमि पूजन यहाँ पर होगा, तो मंदिर की साजो सजावट बहुत ही बेहतरीन होने वाली है, हर किसी को आकर्षित करने वाली है। उसके लिए क्या जो प्रक्रियाएं हैं वो शुरू कर दी गई हैं, किस तरह की सजावट होगी, किस तरह से श्रृंगार होगा?
जी जी हाँ, बिल्कुल बिल्कुल, वह जितना होना चाहिए आकर्षक मंदिर के सजावट का, वो सबकी व्यवस्था हो गई है।
हम्म
और प्रधानमंत्री जी के आगमन के एक दिन पहले, दो दिन पहले सारी व्यवस्था हो जाएगी और पूरा सजावट हो जाएगा और मंदिर का, और जिससे कि यह पूर्णतया आकर्षक और दर्शन अच्छी प्रकार से सब लोग कर सकें।
हम्म जी, चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद आपका आचार्य जी हमारे साथ जुड़ने के लिए।